हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन टू लन्वेदे दिमन, तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं साइकलोजी, तो साइकलोजी में आपकी सलीबस में आठ यूनिट है, जिसमें जो पहली यूनिट है, उसका नाम है सिक्षा मनोविज्ञान, तो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं, शिक्षा का अर्थ, मनोविज्ञान का अर्थ, और उसके बाद शिक्षा मनोविज्ञान के जो सिद्दान्त हैं, जो की मनोविज्ञानिकों ने दिये हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे, इसके शेत्र, महत्व के बारे में पढ़ेंगे, क्या इसकी एक है सिक्षा और दूसरा है मनो विज्ञान तो सिक्षा जिसे हम क्या कहते हैं एजूकिशन कहते हैं और मनो विज्ञान यानी मन का विज्ञान ठीक है तो अंग्रेजी के साइकलोजी शब्द से ये बना है शिक्षा जो है जो कि इसकी उत्पत्ति जो मानी जाती है वह है लेटिन शब्द एडुकेटम से मानी जाती है बहुत ही इंपोर्टेंट है कि जो शिक्षा है उसकी उत्पत्ति किसे सब्द से हुई है लेटन शब्द एडुकेटम से हुई है जो की दो सब्दों से मिलकर बना है E और डुको जिसमें E का अर्थ है अंधर से और डुको का अर्थ है बाहर निकालना यानि व्यक्ति की जो भी योगताएं हैं, जो भी शमताएं हैं, चाहे वो उसकी शारिक है, मानसिक है, बौधिक है, इन सभी योगताओं को बाहर निकालने की जो क्रिया है, किसके द्वारा होती है, सिक्षा के द्वारा होती है, सिक्षा के द्वारा ही व्यक्ति जो की बाहरी शम्ताएं योगताएं हैं उनको बाहर निकालना ये क्या है सिक्षा है वहीं दूसरी तरफ मनो विज्ञान जो कि अंग्रेजी के साइकलोजी सब्द से लिया गया है और यह है ग्रीक शब्द से इसकी उत्वत्ति मानी जाती है तो याद रखें एक्जाम में कई वार पूछा गया है कि साइकलोजी शब्द की उत्वत्ति किस भासा से हुई है तो वह ग्रीक भासा से हुई है तो यहाँ ग्रीक शब्द साइके और लौगस से मिलकर बना है साइकलोजी जिसमें साइके का अर्थ है आत्मा और लौगस का अर्थ है विज्ञान इसका अर्थ यह है कि यह पर हम आत्मा का विज्ञान इसका अध्यन करते हैं ठीक है आत्मा का अध्यन करते हैं किसमें साइकलोजी में तो उसके बाद जो है धार्णा जो भी मनो विज्ञानिक आते गएं तो उन्होंने जो है इसकी अलोचना भी की कि यहां पर जो है हम आत्मा का विज्ञान नहीं कह स इसे क्योंकि आत्मा की तो स्टडी नहीं की जा सकती ठीक है तो इसको क्या कहेंगे तो इस तरीके से मनोविज्ञानिकों ने अपने अपने जो है नाम दिये अपने अपने मत दिये जो कि हम आगे चलके पढ़ेंगे तो यहां सबसे पहरे हम सिक्षा की बात करेंगे तो व्यक्ति की जो भी अंदर जो शम्ताएं हैं योगताएं हैं उनको बाहर निकालना कैसे शिक्षा के द्वारा अब कई जो हैं बहुत सारे यदि हम बिलकुल सामानने बात करें तो व्यक्ति के अंदर बहुत सारी योगताएं होती हैं वह अपनी योगताओं को अंदर ही दबा कर रखता है बाहर नहीं निकालता है क्योंकि वो सिक्षित नहीं है यदि उसको शिक्षा दे दी जाती है तो उसके अंदर जो है धीरे धीरे जो है ये चीज़ डेवलप होती है कि वह अपनी योगिताओं को बाहर निकाले तो ये किसके द्वारा संभव है शिक्षा के द्वा महात्मा गांदी ने कहा शिक्षा के बारे में कि शिक्षा जो है वो मनुष्य के सरीर आत्मा और मस्तिक्ष इनके सर्वागीन एवं सर्वुत्तम विकास से है इसका मतलब ये है कि शिक्षा के द्वारा व्यक्ति के सरीर आत्मा और मस्तिक्ष का ओवरॉल डेवलोपमेंट हो जाता है किसके द्वारा शिक्षा के द्वारा ठीक है यानि व्यक्ति को शिक्षित करना बहुत जरूरी है शिक्षा के द्वारा ही उसका विकास जो है वो संभव है ये किसके द्वारा कहा गया है महत्मकांदी के द्वारा कहा गया है टैफी नेशन आपके एक्जामें पूछ नेक्स्ट देखें प्लैटो, प्लैटो का कहना है सिक्षा के बारे में कि सिक्षा जो है वो शारिरिक, मानसिक और बौधिक विकास की प्रक्रिया है, ठीक है तो यह ऐसी प्रक्रिया है जो कि व्यक्ति का शारिरिक तोर पर विकास कर रही है, मानसिक तोर पर विकास कर रही है और उसके बौदिक जो है विकास वह भी करती है, तो जो प्रोसेस का नाम है वो क्या है? शिक्षा है, एजूकिशन है, ठीक है? तो अर्थ वही निकलता है, जो मैंने आपको पहले सामानने भासा में बताया, फिर देखें, फ्रेंडसन जो है, वो क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि आदुनिक शिक्षा का संबन्द जो है व्यक्ति और समाज दोनों के कल्यान से है, फ्रेंडसन का ये कहना है कि जो आदुनिक शिक्षा है, उसका संबन्द किस से है, उस व्यक्ति से है, यदि हम उस व्यक्ति को सिक्षित कर देते हैं, तो वो आसपास के वाताव पर उनको बदलते ही वो जो समाज है जिसमें वो है रह रहा है वो भी उसमें भी चेंजमेंट आ जाता है तो सिक्षा के द्वारा जो है यहां व्यक्ति और जो समाज क्योंकि समाज किसे बनता है व्यक्तियों के समूं से ही बनता है ठीक है तो सिक्षा के द्वारा जो है व्यक करते हैं कि शिक्षा जो है व्यक्ति की उन सभी योगताओं का विकास है जिनके द्वारा वह अपने वातावरण पर नियंतरन करने की शमता प्राप्त करता है तथा अपनी समभावना को पूर्ण करता है तो यहां तो बहुत अच्छे से ही क्लियर हो गया कि देखिए जो सिक् परिस्तितिया आती है उन पर नियंतरन कर सकता है शिक्षा के द्वारा यदि वह है शिक्षित है तो ठीक है और जो भी उसकी समभावनाएं हैं उनको पूरा करता है तो वाता वरण पर नियंतरन करने की शमता जो है वो कैसे प्राप्त करता है शिक्षा के द्वारा शिक्ष शिक्षा के द्वारा उसको मार्ग दर्शन मिलता है और वह सही दिसामे कारे करता है और वह ऐ सिक्षित होता तो वह इधर उदर भटकता अपने दिमाग को इधर उदर जो है वह ले जाता और जो भी उसके साथ जो विप्रीत परिश्दितियां आती हैं उन पर जल्दी से कर सकता है लेकिन आपने खुदने देखा होगा जो पढ़े लिखे होते हैं वो लोग सिचुएशन को समझ कर और फिर उसको हैंडल करते हैं तो यही जॉन द्विवी का कहना है कि सिक्षा व्यक्ति की उन सभी योग्विताओं का विकास है जिनके द्वारा वह अपने वाता से आपको याद रहेंगी कैसे हम लोगों ने महात्मागंधी की बात की महात्मागंधी ने जो है शिक्षा के बारे में क्या कहा तब थोड़ा सा दिमाग में रखिये कि उन्होंने شरीर आत्मा और मस्तिक्ष का जो ओवरॉल ड wrappment है उसकी बात की महात्मागंधी ने बहुत बड़ी बात कर दी, ठीक है, प्लैटो के अनुसार, प्लैटो जो है, वो शारिरिक, मानसिक और बौधिक विकास की बात करते हैं, तो इस परीके से इन शब्दों को याद रखें, ठीक है, फ्रेंट्सन जो है, जो की कहते हैं, कि सिक्षा का सम्मन जो है, वो व्यक्ति और का भी करती है जॉन डिवी जिनकी परिवासा में ये है कि शिक्षा के दोरा व्यक्ति जो है जो भी परिस्तितियां है वाता वरण में उनको कंट्रोल कर सकता है डगलस एवं हॉलेंड का कहना है कि शिक्षा व्यक्ति के जीवन में होने वाले सभी परिवर्तन जो भी चेंजमे आ रहा है उसको फटा-फट से सामने वाले को बता देगा लेकिन आशिक्षित व्यक्ति उसको यही नहीं समझ में आ रहा है कि जो चेंजमेंट है वो क्यों हो रहे हैं ठीक है और जो भी चेंजमेंट होते हैं तो उनको वो अभिव्यक्त कैसे करें उसके पास शब्द ही नहीं है तो जीवन में जो भी चेंजमेंट हो रहे हैं उनको अभिव्यक्त कौन कर सकता है एक सिक्षित व्यक्ति जो है वह कर सकता है वह बखुवी जो है वह अपने शब्दों से उनको बाहर निकाल सकता है कौल सैनिक का कहना है कि सिक्षा जो है वो मानव की जनमजात शक्तियों तथा योगताओं का विकास करती है यानि कि कॉल से निक क्या कहते हैं कि सिक्षा जो है जो मानव की जनमजात शक्तियां है और योगताओं उनका विकास करती है क्योंकि यदि मानव की जनमजात शक्तियां जो कि सभी के पास है सभी को मिली है जनम जात ऐसा नहीं है यहाँ पर की सिक्षा जो है जनम जात सक्तियों का सिक्षा से नहीं मतलब ठीक है जनम जात सक्तियों जो सभी को मिली है लेकिन इन जनम जात सक्तियों को आगे बढ़ाने का काम जो है वह है सिक्षा का है शिक्षा इसको आगे ले जाती है अब कोई जो बालक जो है वो बहुत talented है लेकिन शिक्षा के अभाब में जो है वह आगे नहीं जा पा रहा है तो उसकी जो भी योगिताएं हैं शमताएं हैं उनका विकास जो है वह कौन करता है शिक्षा करती है ठीक है तो अब कैसे याद रखोगे देखिए आप लोग थोड होती है जो सैने शक्ति होती है वो आम इंसान के पास नहीं होती है मर मिटने के लिए जो है वह तैयार रहता है ठीक है तो इस तरीके से आप यह यहाँ पर संबन्द बिठा सकते हैं इसका कि सैनिक जो है उसके पास जो शक्तियां होती है उसके द्वारा ही वह है जब युद इसर कहते हैं कि शिक्षा से तातपर जो है अंतर नहित शक्तियों तथा बाहर जगत में समन्वे स्थापित करता है जो भी उसकी जर्मजा शक्तियां हैं जो भी बालक की और बाहरी जगत में समाज में आकर जो भी कुछ वह देख रहा है उन दोनों के बीज में जो है बैलेंस बैठाने का काम जो है वह सिक्षा करती है ठीक है सिक्षा के द्वारा जो है उसकी समझ का विकास होता है जिसके द्वारा वह अंतरने शक्तियों और भारी जगत में जो है समन्वे स्थापित करता है ठीक है तो ये सिक्षा से संबंदित जो है वो परिभासाएं थी इससे हमें ये पता चल गया कि शिक्षा जो की व्यक्ति की शारी टीक, मानसीक, बौध डेक जो शम्ताएं है, योके ताएं है, उनका जो है, वो डेवलोप करती है, आगे उनको ले जाती है, ठीक है, और जिसके द्वारा, शिक्षा के दौरा उस व्यक्ति का सर्वांगीन विकास होता है और उसके द्वारा ही पूरे समाज का विकास होता है क्योंकि एक समाज जो है किसे बना है व्यक्तियों के समों से ही बना है नेक्स्ट देखिए नेचर सिक्षा की प्रकर्ती तो सिक्षा की प्रकर्ती कैसी है सिक्षा जो है एक दुई धुर्विय प्रक्रिया है यह किसका कहना है यह एडम्स का कहना है एडम्स कहते हैं कि सिक्षा जो है कैसा प्रोसेस है यह एक दुई धुर्विय प्रक्रिया है यान को सिक्षार्ती को तो यहां पर जो है सिक्षा एक दुई धुरुविय प्रक्रिया है किसके द्वारा एडम्स के द्वारा शिक्षा एक त्री धुरुविय प्रक्रिया बताने वाले कौन है जॉन डुवी जॉन डुवी कहते हैं कि सिक्षा दुवी धुरुविय नहीं बलकि त्री धुरुविय प्रक्रिया है यहाँ पर तीन जो हैं काम करते हैं कौन-कौन एक तो सिक्षक जो की सिक्षा देगा तूसरा सिक्षार्ती जो की सिक्षा लेगा और तीसरा वो पाठे ग्रम जो की यहाँ पर मध्यस्त का काम कर रहा है ठीक है जिसके द्वारा जो है सिक्षा दी जा रही है तो दोनों ही परिभासाइं जो की बहुत बार एक्जाम में आई हुई है, पूछा जाता है कि सिक्षा को दूइ धुरविये प्रक्रिया किसने कहा? तुरी धुरविये प्रक्रिया किसने कहा? ठीक है, याद कैसे करोगे? बहुत ही आसान सा तरीका है Adams, Adams में देखिए add, add यानि अब कोई दो चीज़े ही add हो सकती है ठीक है, तो यहाँ दूइ यानि की, दूइ धुरवी है याद होगे आपको, Adams में add जो है, add का मतलब है, किनी दो चीज़ों को add करना, जोडना तो यह हो गई, दूइ धुरवी है प्रक्रिया, join, dwee तो यहाँ, dwee में देखिए one, two, three, तीन जो है क्या है, तीन वर्ड है ठीक है, तो यहाँ तीन जो यह वर्ड है तो यहाँ पर क्या है, त्री धुरवी है ऐसे याद कर लो, या फर एक भी याद रखोगे आप, तो दूसरा तो अपने आप याद आ जाएगा, इतना याद रखिए कि सिक्षा, जो है, दुई धुरवी है त्री धुरवी है, कहने वाले कौन है Adams और जॉन डुरवी है, जिसमें एक याद रखिए Adams यानि एड, एड यानि ये दो चीजे हो सकती है, तो ये दुई धुरवी है जब प्रक्रिया कहा है, Adams ने तो जब जॉन डुरवी जो है, उन्होंने त्री धुरवी ही कहा होगा, ऐसे आप याद रखें, सिक्षा की क्या विसेस्ताएं है, तो हमने परिभासाइं पढ़ी वहीं हमें क्लियर हो गया कि सिक्षा की क्या विसेस्ताएं है एक तो ये जीवन परियंतर चलने वाली प्रक्रिया है, एक उदेश्य पून और व्यवस्थित प्रक्रिया है ठीके, किसी ना किसी उदेश्य को लेकर ये चलती है, जैसे द्वारा व्यक्ति और समाज दोनों का विकास होता है पिलकुल होता है क्योंकि व्यक्ति जो की सिक्षित हो जाता है तो आसपास के वातावरन जो है उसको भी चाहता है कि वो भी सिक्षित हो सके उनको भी बहुत सारी बाते जो है इस सिक्षित व्यक्ति से पता लगती है परि और जो बहारी जगत में जो शक्तियां हैं, उनमें जो समन्वे स्थापित करता है, जिससे कि एक संतुलित विकास जो है वह हो पाता है शिक्षा के क्या उदेश्य हैं, तो इसके क्या उदेश्य हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि ज्यान प्रदान करना शिक्षा का एक ये उदेश्य है कि ये ग्यान परदान करना है बौदिग विकास के लिए ग्यान जो है अति आविश्यक है दूसरा है व्यवसाय चुनने का उदेश्य शिक्षित यदि हम हो जाते हैं तो हम अपना व्यवसाय चुन सकते हैं यदि हम सिक्षित ही नहीं रहेंगे तो हमें यही नहीं पता होगा कौन-कौन से व्यवसाय में हमें जाना है कैसे जो है हमें कमाई जो है वो करनी है तो जब हम सिक्षित हो जाते हैं शिक्षा ग्रहन कर लेते हैं तो हमारे सामने जो है एक ही चीज आती है कि हम कौन सा व्यवस चुनना जो है इसका उद्दिश्य है थर्ड जो है व्यक्तित्व का संतुलित्व विकास तो जो पर्सनेलिटी है उसका जो है संतुलित्व विकास करती है आप खुद देख लीजिए जो अशिक्षित व्यक्ति होते हैं उसकी पर्सनेलिटी और एक सिक्षित व्यक्ति की पर् पुद शब्दों का प्रियोग करके क्या होगा कुछ नहीं होगा क्योंकि हमें तो क्या करना है मजदूरी करनी है ठीक है और मजदूरी जितना हम करेंगे तो उसी तरीके से हमारा परिवार का पेट पर लेगा तो ये उसकी धार्ना है क्योंकि वो आशिक्षित है वो जिस दा व्यक्ति जो है वो खुद के बारे में, खुद के परिवार के बारे में सोच सकता है, उसका रहन सहन, उसका चलना, उठना, बैठना, तो ये व्यक्तित्व में आता है, तो इसका जो संतुलित विकास है, वह सिक्षा का उदेश्य रहता है, हम खुद ही बोल देते हैं, हम जब पढ़े लेके हैं, तो हम खुद ही छोटे से बच्चे को भी बोलते हैं, कि मैनर्स से बोलो, ठीक है, अच्छे शब्दों का प्रियोग करो, ढंग से कपड़े पहनो, ठीक है, अच्छे तरीके से बैठ कर खाना खाओ, तो ये क्या है, हम खुद पढ़े लेके नहीं होंगे, तो हम उस चीज़ पर ध्यान ही नहीं देंगे, हमारा उद्देश्य होगा ही नहीं, कि हम इन चीज़ों को से बोलें, कि अगर कोई खाना खा रहा है, तो खाए, कैसे भी कपड़े पहन कर जाए, क्योंकि आशिक्षित विक्ति का दाइरा जो है, वो बहुत सीमित होता है, व यहां पर बच्चे जो है, जॉब लेने के लिए पढ़ाई करते हैं, बहुत महनत करते हैं, और सभी को जॉब नहीं मिल पाती है, ठीक है, तो वहां पर वो सिक्षित है, ऐसा नहीं है, कि उसको जॉब नहीं मिली, तो वो पढ़ा लिखा नहीं है, या वो आशिक्षित है, आपके व्यक्तित्व का संतुलित विकास हो रहा है, ठीक है, और आप लोग व्यवसाय चुनने के लिए तयार भी हैं, वो बात अलग है कि व्यवसाय अभी तक नहीं मिला है, लेकिन कोशिश यही है, कोशिश तो यही है, कि जो भी जौब है वो आपको मिल जाए, तो माध्यम जो है वो कौन बनता है, शिक्षा ही बनती है, शिक्षा के द्वारा ही आप लोग इतना जो है वो सोच पा रहे हो, पूर्ण जीवन का उद्देश यह, तो ये उद्देश जो है, इस पैंसर द्वारा प्रस्तुत किया गया था, और पूर्ण जीवन के अंतरगत जो है वो पांच ग्रियाएं सम्मिलित हैं, कौन कौन सी, आत्म संदक्षन, व्यवसाय का चुनाव, अपने घर के महत्पूर्ण सदस्य होना, समाज में अपना योगदान देना, और खाली समय को बहतर प्रियोग करना, तो आत्म संदक्षन यानि की सेल्फ प्रोटेक्शन, सेल्फ प्रोटेक्शन जो है वो सिक्षा के द्वारा ही, व्यवसाय का चुनाव जो है वो सिक्षा के द्वारा ही होगा, अपने घर के महत्पूर्ण सदस्य होना, जो इंपोर्टेंस है व्यक्ति की, तो वो सिक्षा के द्वारा ही सामने आती है, ठीके, अब चार व्यक्ति हैं घर के अंदर ठीक है तो मान लीजिए वो सभी बराबर हैं बराबर उम्र के हैं ठीक है बुजर्गों की बात नहीं कर रही हूं बराबर उम्र के हैं जिसमें से एक जो है वो पढ़ा लिखा है बाकी तीन जो है वो खाली बैठे जो है क्या करते रहते हैं अपना टाइम पा होता है जिससे की घर में महत्वपुन सदस्य जो वो बन जाता है समाज में जो है अगर कहीं जरुद पड़ती है तो उस सिक्षित विक्ति को ही बुलाया जाएगा और खाली समय को वो कभी भी बरवाद जो है नहीं करेगा उसको और बहतर और बहतर जो है वो बनाने की तो स्पेंसर ने बताया है ये चीजें कि सिक्षा के द्वारा जो है पूर्ण जीवन की अंतरगत जो है वो पाँच क्रियाएं जो है समलित होती है ठीक है किसने कहा है स्पेंसर ने नेक्स्ट देखिए इसका उदेश्य क्या है सिक्षा का चरित्र निर्मान करता है तो जॉन डुईवी ने जो है इसको बहुत महत्रपुन माना है कि सिक्षा जो है वो चरित्र का निर्मान भी करती है व्यक्तिगत उदेश्य क्या है इसका स्वेम का विकास करना और सामाजि उदेश्य क्या है इसका कि व्यक्ति के द्वारा ही समाज जो है उसका विविकास होता है तो चलिए अब हमने जो है सिक्षा की बात कर ली तो हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गया सिक्षा क्या है सिक्षा के द्वारा क्या हो सकता है इसका क्या उदेश्य है ठीक है तो चलि दूसरा जो point था सिक्षा मनोविज्यान में सिक्षा पढ़ लिया हमने उसके बाद है मनोविज्यान मनोविज्यान जो है systematic study of mind है यानि कि क्रमवद तरीके से अध्यन करना किसका mind का माइंड का क्रमवद तरीके से अध्यन करना जो है क्या कहलाता है मनो विज्ञान कहलाता है तो प्रारंब में जो मनो विज्ञान जो है वह दर्शन सास्र के एक साखा के रूप में जाना जाता था ठीक है इसको हम दर्शन सास्र के अंतरगत ही पढ़ते थे तो जो मनो विज्ञान के जो जनक हैं कौन? अरस्तू तो अरस्तु के समय दर्शन सास्र के अंग के रूप में जो है मनोविज्ञान ने अपना जीवन जो है वो स्टार्ट किया था और बाद में जो है ये धीरे धीरे जो है वो दर्शन सास्र से अलग हुआ था आदनिक समय में जो है कई जो है वो परिवर्तन आये जो कि हम देखेंगे पता चलेगा हमें कि दर्सन सास्र से जो है वो ये कैसे अलग हुआ तो मनोविग्यान का जो मूल नाम था प्रारंबिक नाम वह था ज्यान मीमानसा ठीक है तो ये ज्यान का सिद्दान्थ था मनोविग्यान का जो मूल नाम है वो है ज्यान मीमानसा या ज्यान सिद्दान्थ मी हम कहते हैं मनो विज्ञान सब्द जो है वो सर्व पर्थम जो है रुडॉल्फ ने पंद्रे सो नब्बे में अपनी पुस्तक में इसका प्रियोग किया तो शब्द का जो प्रियोग किया मनो विज्ञान शब्द का वो किस ने किया रुडॉल्फ ने किया सबसे पहले पंद्रे सो नब्बे इस्वी में मनो विज्ञान के जनक किसे माना जाता है अरस्तू को माना जाता है फिर देखें मनो विज्ञान सब्द जो है वो अंग्रेजी भासा के साइकलोजी सब्द से बना है इसकी उत्पत्ती किस से मानी जाती है ग्रीग भासा और युनानी भासा से मानी जाती है तो इसी भासा के दो शब्द जो है साइकी और लॉगस इससे मिलकर बना है जिसमें साइकी का आर्थ मैंने आपको पहले बताया था आत्मा और लॉगस का आर्थ क्या है विज्ञान या अध्यन तो यहां हम आत्मा का अध्यन करते हैं ठीक है चलिए तो सबसे पहले देखेंगे मनो विज्ञान का विकास ग्रम तो सबसे पहले इसे आत्मा के विज्ञान के रूप में जो है सोलवी सताब्दी में कहा गया तो सोलवी सताबदी में इसके समर्थक जो रहे प्लैटो, अरस्तू, अरस्तू जो की मनोविज्ञान के जनक हैं, डेकारते और डेमोक्रेट्स, ये इसके समर्थक हैं जो ये कहते हैं कि मनोविज्ञान जिसमें हम आत्मा का अध्यन करते हैं, तो इसे आत्मा का विज्ञान कह जाएगा लेकिन इसके जो अलोचक रहे रोस, जॉन लॉक और हॉब्स ठीक है उन्हों ने कहा कि जो आत्मा है उसकी स्टडी ही संभव नहीं है आत्मा जो है वो तो दिखाई ही नहीं देती है तो उसका अधिन कैसे हो सकता है तो इसे वज़े से इसे जो है अमान्या कर दिया क क्योंकि आत्मा की व्याक्या नहीं हो सकती तो अब इसे आत्मा का विज्ञान नहीं कहा गया फिर इसे मन या मस्तिक्ष का विज्ञान कहा गया कि मनों विज्ञान जो है वो मन का विज्ञान है मस्तिक्ष का विज्ञान है क्योंकि हम इसमें मन की मस्तिक्ष की जो है वो इस आत्मा का विज्ञान नहीं है मनों विज्ञान बलकि ये मन की व्याख्या करता है और ये मन का विज्ञान है ठीक है या मस्तिक्ष का विज्ञान है तो इसके बाद देखिए अब देखिए कोई भी जो है बातें जब करता है तो अलोचक जो है उसके आही जाते हैं तो यहां पर कई जो हैं मनों विज्ञानिकों ने जैसे विलियम बुंट हैं विलियम जैम्स हैं उन्होंने कहा कि जैसे आत्मा का अध्यान नहीं हो सकता है उसी तरीके से मन की व्याक्या नहीं की जा सकती क्योंकि मन तो बहुत ही चंचल होता है एक जगे पर जो है नहीं टिकता है एक वज़े से जो है इसको भी अमाल्य कर दिया गया उसके बाद देखिए चेतना का विज्ञान तो 19 सताबदी में समर्थक जो रहे हैं चेतना का विज्ञान कहने वाले वो रहे हैं विलियम जैम्स टिचनर और विलियम बुंट ठीक है तो विलियम बुंट जिन्होंने जो है पह कर होता है एक तो है समवेधना और दूसरा भाव और थीषरी प्रतिमा ठीक है तो ये तीनों तत्व जो है वो मिलकर जो है मन को क्रियाशिल करते हैं तो इसी आधार पर बुंड ने जो है मनों विज्ञान को क्या कहा चेतना का विज्ञान कहा लेकिन इन्हों ने दो चीजें जो है नकार दी कि मन जो है वह उसके तीन भाग है चेतन, अचेतन और अर्दचेतन तो इन्हों ने केवल और केवल चेतन पर ही फोकस किया तो इसी लिए इनकी जो है इस धार्णा को भी नकार दिया गया ठीक है क्योंकि इन्हों ने अपने जो अध्यन में आर्दोचेतन और आचेतन जो है इनको शामिल नहीं किया तो प्रियोग आत्मक मनोविज्ञान के जनक सबसे पहले प्रियोग करने वाले जो है वो कौन थे मनोविज्ञान के संदर में तो बिलियम भुंट थे तो इसी लिए प्रियोग आत्मक मनोविज्ञान के जनक जो है बिलियम भुंट को माना जाता है इन्हों ने आत्मनिरिक्षन विधी का प्रियोग किया सबसे पहले 1889 में जर्मनी के लिब्जिंग वर्ग में बिलियम भुंट ने प्रिथम मनोविज्ञानिक प्रियोग साला खोली बहुत important line है exam में पूछी जाने वाली है और जब इन्होंने मनोविज्ञानिक प्रियोग साला पहली खोली और यहीं से मनोविज्ञान जो है वो दर्सन सास्र से अलग हो गया तो हमने जो है सबसे पहले पढ़ा था कि मनोविज्ञान जो है दर्सन सास्र के एक साखा के रूप में था उसके एक अंग के रूप में ही पढ़ा जाता था लेकिन अब जब इसकी प्रियोग साला जो है एक्जाम में यदि कुशन कैसे भी घुमा के पूश लिया जाए ठीक है कि मनो विज्ञान जो है वो दर्सन सास्र से अलग कब हुआ तो आप याद रखेंगे विलियम बुंट ने जो है पहली प्रियोक साला जो है मनो विज्ञान ने प्रियोक साला खोली थी तो इस वज़े से इसे भी नकार दिया गया ठीक है क्योंकि अचेतन और अवजेतन को इन्होंने शामिल नहीं किया अब देखिए चेतन जो है वह क्या होता है मन के तीन भाग है चेतन अचेतन और अवजेतन ठीक है तो जो चेतन मन है जब हम कोई काम करते हैं बिल्कुल एक्टिव होकर करते हैं ठीक है तब उसे हम क्या कहेंगे चेतन मन कहेंगे यानि कि हमारा जो माइंड है उस समय पूरी तरह एक्टिव होता है तो चेतन मन को हम एक्टिव माइंड जो है वह कह सकते हैं तो जब हम कोई कारे को पहली बार सीखते हैं, करने कोशिश करते हैं, तो उस समय हमारा मन जो है वो पूरी तरीके से जो है वो चेतन वस्था में होता है, जैसे कि मैं पढ़ा रही हूँ और आप अभी जो है वो चेतन मन से मुझे सुन रहे हो, तो ये क्या है? चेतन मन है, ठी ठीक है, जिसके काम के बारे में जो है व्यक्ति को जानकारी जो है वो नहीं रहती है, यानि हमारे जो सरीर, हमारा जो मन है उसका 90% के बारे में तो हमें जानकारी नहीं रहती, ये मन की जो है जैसे स्वस्त है, अस्वस्त है, इन क्रियाओं पर जो है वो प्रभाव डालता ह तो इसका जो जानकारी जो है वो व्यक्ति को जो वो सपने देखता है तो उसमें हो सकता है ठीक है अब हम कई बार ऐसा सोचते हैं कि हमने जो है यह सपना देखा पता नहीं कैसा सपना है हमारे दिमाग में आया यह चीज हमें तो हमने तो देखी ही नहीं थी जब हम जाग रहे थे तो यह सपना जो है वो है किस तरीके का आया ठीक है तो कुछ ना कुछ जो है वो क्लू जो है वो माइन पर एफेक्ट जो है वो डालता ही है ठीक है तो मन की जो है स्वस्त और अस्वस्त क्रियाओं पर जो है वो प्रभाव डालता है तो इसका जो जानकारी जो है वो व्यक्ति को जो उसके सपने आने वाले हैं उससे होती है ठीक है तो आज चेतन मन को आप अपने सपनों से जोड सकते हैं और चेतन मन जो है जो की आपका एक्टिव है इस समय तो वह है चेतन मन है तीसरा जो है अवचेतन मन जब हम कोई काम को बिना डरे या जिजक के कर लेते हैं जिसमें किसी प्रकार का जो कोई दवाब नहीं हो जिजक नहीं हो तो वो अवचेतन मन होता है जैसे कि जब आप जो है गाड़ी चलाना सीख जाते हो तो बिना डर के बिना भै के कोई भी रास्ते में जो है वो गाड़ी चला लेते हो, ठीक है? तो उस समय जो है जो जिजक नहीं होती है, तो वो आपका जो है अवचेतन मन है, यानि कि कोई चीज याद करने पर आपको याद आ जाए, जैसे कि एक्जाम हॉल में आप लोग पेपर जो है सॉल्फ करते हैं, तो उस समय जो है वो चेतन मन जो है इसको शामिल किया अचेतन अवचेतन को शामिल नहीं किया जबकि मनों विज्ञान जो है चेतन अचेतन अवचेतन तीनों का अध्यन करता है तो इस वज़े से इसे भी अमान्य कर दिया गया मैकडूगल जो है वो इसकी अलोचना करते हैं फोर्थ देखिए फो जहारा हो कि इसे वहार का विज्यान है अबर समर्थन करते हैं याद रखें वाट्सन करते हैं व्डवर्थ करते हैं इसकीनर करते हैं और मैगडूजफियो ह報導 करते हैं ठीक है? तो इन्होंने अपने जो है छोटे से जो बच्चा है 11 साल का जो अलवर्ट उस पर प्रियोग किया था ठीक है कि उसके विवार में जो है वो कैसे परिवतन आ रहा है एक बाद में हम देखेंगे कि जो अलवर्ट था 11 साल का तो उसके साथ जो है खरगोष का प्रियोग जो है वाट्सन ने किया था तो मनो विज्ञान को विवार का विज्ञान जो है कहने वाले कौन है वाट्सन है इन्हें जो है विवार वाद का जनक कहा जाता है ठीक है वोडवर्थ कहते हैं सकेनर कहते हैं और मैकडूबल कहते हैं तो ये नाम जो है वो आपको बिल्कुल याद होने जाएए वाट्सन ने ब्राहा निरिक्षण विधी द्वारा मनो विज्ञान में सभी जीवित प्राणियों का अध्यन किया तो ये क्या कहते हैं ये कहते हैं कि किवल मनुष्य पर ही मनुष्य पर ही अध्यन करना मनो विज्ञान नहीं है बलकि जितने भी जीवित प्राणी है उनके विवहार का अध्यान करना ही मनोविज्ञान है तो इन्होंने कौनसी विदी का प्रियोग किया बहारी बहाय निरिक्षन विदी का ठीक है मैक डूगल ने अपनी बुक जो है आउटलाइन साइकलोजी जो की पेज नमबर 16 में क्या लिखा है कि चेतना एक बुरा शब्द है इसका मतलब क्या है कि जो विलियम बुंड ने चेतना का विज्ञान कहा था मनोविज्ञान को इसको इन्होंने नकारा और खुब इसकी अलोशना की अपने बुक आउटलाइन साइकलोजी में ठीक है इनकी जो बुक का नाम क्या है आउटलाइन साइकलोजी तो बिल्कुल यहां तक आपको सारी बाते जो है समझ में आई होगी ठीक है व्यवहार की व्याख्या जो है वो मैग डूगल ने की जबकि व्यवहार का मनोविग्यान में प्रियोग जो है वो वाटसन ने किया तो इसलिए वाटसन को क्या का जाता है व्यवहारवाद का जनक क्योंकि इन्होंने जो है प्रियोग किया और व्याख्या जो है अपनी बुक में मैग डूगल ने की तो वेवार की व्याख्या छोटा सा ही अंतर है याद रखें वेवार की जो व्याख्या है वो MacDougal ने की जब की वेवार का मनोविग्यान में प्रियोग किस ने किया? Watson ने किया आधुनिक मनोविग्यान के जनक जो है वो William James को माना जाता है ठीक है? ये जो है नोट में आप याद रखेंगे क्योंकि कई बार क्या होता है? कि हम देखते हैं Watson जो है वही याद रहते हैं कि वेवारवाद के जनक हैं क्योंकि इन्होंने प्रियोग किया था वेवार पर तो आधुनिक मनोविग्यान के जनक भी वही है व्यवहारवाद के जो जनक है वह कौन है? वाटसन है जबकि आधनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? विलियम जैम्स है तो चलिए अब हम देखेंगे इनकी परिभासाइं जो की खुब पूछी जाती है एक्जाम में वाटसन कहते हैं कि मनोविज्ञान जो है व्यवहार का सुद्ध विज्ञान है क्योंकि हम यहाँ पर जो स्टडी करते हैं वो विहेवियर की करते हैं व्यक्ति के व्यवहार की करते हैं Watson कहते हैं कि तुम मुझे कोई भी बालक दे दो मैं उसे वैसा ही बना सकता हूँ जैसा मैं बनाना चाता हूँ तो इनका ये कहना है कि कोई भी छोटा बच्चा को आप यदि ले और आप उसको जैसा भी बनाना चाते हैं बना सकते हैं यानि उसके विवार में जो परिवर्थन करना है आपको वो आप कर सकते हैं जैसा आप उसको दिखाएंगे वैसा ही वो करेगा ठीक है वाट्सन ने विवार का अध्यान जो है वो अपने 11 वर्ष ये पुत्र जो है वो अलवर्ड पर किया तो ये प्रियोग जो है जो कि हम सर्व प्रथम जो है आत्मा का त्याक किया फिर मन का त्याक किया फिर चेतना का त्याक किया और आज मनोविज्यान जो है वो वैवहार की विधी को सुईकार करता है तो इसी वज़े से जो है इनको आधुनिक मनोविज्यान के जनक कहा जाता है किसे वुडवर्थ को क्योंक इन्होंने जो है जो कि अंतिम जो निचोड होता है अपनी परिवासा में वो दिया उन्होंने कहा कि जो प्लैटो अरस्तू है जिन्होंने कहा था कि ये आत्मा का विज्ञान है ठीक है तो मनों विज्ञान ने जो है सबसे पहले ये कहा फिर मन का कहा तो मन का कहने वाले जो है कौन थे तो पॉम्पो नौजी जॉन लॉग जो है ये कहते थे कि ये जो है मन या मस्तिक्ष का विज्ञान है तो इसको भी नकारा गया फिर चेतना का विज्ञान कहा गया तो चेतना का विज्ञान में जिसमें जो है प्रियोग जो है वो बिलियम बुंट ने आत्मन जो है वो कैसा है व्यभार की विदी को सुईकार करता है तो यह व्यभार का विज्ञान है तो इसी लिए वुडवर्थ को क्या कहा गया है वुडवर्थ को आधनिक मनो विज्ञान का जनक कहा गया है तो अब आपको जो है हमेशा याद रहेगा कि आधनिक मनो विज्ञान के जनक कौन है ठीक है कई वार जो है confusion हो जाता है पिलसबेरी ने 1911 में बुक एंसियल्स ओफ साइकलोजी में परिभाशा दी मनोविज्ञान की कि मनोविज्ञान की सबसे संतोज जनक परिभाशा मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में की जा सकती है यानि मानव का जो व्यवहार है उसका अध्यन करना तो वो क्या है मनोविज्ञान है ठीक है तो मनोविज्ञान के सबसे संतोज जनक परिभाशा मानव विवहार के विज्ञान के रूप में जो है हम कर सकते हैं इसकीनर कहते हैं कि मनो विज्ञान जीवन की सभी प्रकार की परिस्तितियों में चाहे कोई भी परिस्तिति आती है उसमें प्राणी की क्रियाओं का अध्यन करता है वच्पन से लेकर यानि जब वो पैदा हुआ है जब से लेकर व्रत्यु परियंत तक जो भी उसके साथ जो प्रकार की गत्विदियां हैं समा योजनाएं हैं क्रियाएं हैं एवं अभिव्यक्तियां हैं यानि जो भी हम कर रहे हैं जो भी आप कर रहे हो पच्पन से लेकर अब तक चितने भी विवहार आपने किये हैं वो सभी क्रियाएं गत्विदियाएं ये क्या हैं मनो विज्ञ ऐसा कह रहे हैं इसके नर फिर देखिए एक और परिवासा है वाटसन की कि मनो विज्ञान विवहार का एक निश्चित विज्ञान है या मनो विज्ञान जो है एक धनात्मक विज्ञान है एक्जाम में कई वार जो है वाटसन की परिवासा जो की बहुत इंपोर्टेंट है प क्रो एंड क्रो कहते हैं कि मनो विज्ञान मानव व्यवार और मानव संबंदों का अध्यन करता है ये मानव का जो व्यवार है उसका अध्यन करता है और मानव का मानव के साथ क्या संबंद है कैसा वो उनके साथ विहेव कर रहा है उस सब का अध्यन क्या है मनो विज्ञान है तो इस सभी परिभासाओं में यही है कि मनो विग्यान क्यासा विग्यान है विवार का विग्यान है मैक डूगल ने कहा कि मनो विग्यान आचरण एबम विवार का यथार्थ विग्यान है अब ये परिभासाइं जो हैं जो कि आप समझते हुए चल रहे हैं और बार बार इनको पढ़ेंगे तो ये आपको याद हो जाएंगी ठीक है आप लोगों के एक्जाम में जो परिभासाइं जो हैं ये आपकी पूछी जाती हैं और परिभासाइं जो हैं जो आपकी फर्स्ट पर दो दो पूज़ रहते हैं कि इसके जनक कौन हैं 또 मनोविग्यान के जनक जो है वह अरस्तु हैं हमने पढ़ लिया सिक्षा के जो है वह फ्रॉबल थे ठीक है आधनिक मने विग्यान के जनक विलियम जैम्स हैं और क्यों है वो हमने इनकी परिभासा में देखा कि विलियम जैम्स जो है वो क्या गह रहे हैं वो कह रहे हैं कि पहले जो है मनो विग्यान ने पहले किसका त्याग किया? पहले उसने आत्मा का त्याग किया उसके बाद जो है मन का त्याग किया फिर चेतना का त्याग किया और आज मनोविग्यान जो है व्यवहार की विती को सुईकारता है तो ये आधनिक मनोविग्यान के जनक कहलाएंगे मनो विग्यान के वास्तविक संस्थापक जो है वो विलियम जैम्स को ही कहा जाता है विकास आत्मक मनो विग्यान के जनक जो की जीन प्याजे है संग्यान आत्मक मनो विग्यान के जनक कौन है जीन प्याजे है किसोर मनो विग्यान के जनक स्टैनले हॉल जो की कहते है प्रियोग आत्मक मनोविज्यान के जनक विलियम बुंट है क्योंकि सबसे पहली मनोविज्यान के विसे में प्रियोग साला खोलने वाले कौन है विलियम बुंट है जिन्होंने जर्मनी में जो है प्रियोग साला इस्थापित की थी ठीक है और उसी वज़े से जो है ये एक अ अध्यान के रूप में सामने आया और दर्सन सात्र से अलग हुआ गत्यात्मक मनोविज्यान के जनक जो है वो वुडवर्त हैं सिक्षा मनोविज्यान के जनक कौन है थौन डाएक हैं तो हम आगे पढ़ेंगे अभी जब सिक्षा मनोविज्यान को पढ़ेंगे बाल विकास के सर्व प्रथम विज्ञानिक अध्यान पैस्टोलोजी ने किया था बाल अध्यान का पिता जो है वो स्टैनले हॉल को माना जाता है बाल अपराद मनो विज्ञान का जनक सीजर लाम्ब्रोसो को माना जाता है प्रथम मानवतावादी मनो विग्यान एब्राहिम मैसलो है जिन्होंने मानवतावादी से दांत दिया व्यवहारवादी मनो विग्यानिक जो है वो कौन है वाटसन है फिर नोट देखिए जहां पर मनो विग्यान जो है एक विधायक विग्यान है किसने कहा मैग डूगल ने क तो मैंने एक साथ ही ये लिख दिये हैं ताकि एक शब्द की वज़े से ही आपका कुश्चन का अंसर जो है वो रॉंग ना हो ठीक है तो परिभासाइं भी पहले हमने देख ली और अब यहां पर भी आप देख लें कि विधाएक विज्ञान किस ने कहा मैग जूगल ने धना आत्मक विज्ञान या सुद्ध विज्ञान किस ने कहा वार्सन ने और विशुद्ध विज्ञान कहा वुडवर्द ने तो आई होप आपको यहां तक जो है सारी बाते समझ में आई होंगी सिक्षा के संबंद में और मनो विज्ञान के संबंद में तो वीडियो काफी पढ़ाया है इसको आप एक दो बार जो है सुनेंगे तो आपको ये चीजे जो है वो बिलकुल अच्छे से याद हो जाएंगी थैंक यू